नमस्कार दोस्तों, इस टाइप के question को कैसे सोल्व करें जब divisible by की बात की जा रही हो और आगे यहाँ पर आपको greatest four digit number find करना है। तो सर्वप्रथम तो दोस्तों हम क्या निकालेंगे, अपना जो divisible by number है उसको कैलकुलेट करेंगे। तो ऐसे question में आप बिल्कुल सिंपल एक बात समझ लो कि हमें क्या निकालना है, lcm निकालना है। जब भी divisible by की बात की जा रही है तो हम क्या निकालेंगे, lcm निकालेंगे। LCM of one five two five four zero and seven five, ठीक है। चलिए कैलकुलेट करते हैं इनका lcm. lcm आप कैलकुलेट करना जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं बताऊंगा। देखिए इन सब के हम फैक्टर कर देते हैं। एक lcm तो आप इन सबको एक साथ लेकर डिविजिबल डिवीजन मेथड से निकालते हैं और एक आपका रहता है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के द्वारा। तो अभी हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के द्वारा निकालेंगे, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा मुझे फास्ट लगता है। तो इसके फैक्टर कर दो, 25 के भी फैक्टर कर दो, और lcm निकालना आपको सीखना है तो दोस्तों हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में विजिट कर जाओ। 40 के भी फैक्टर कर दिए, ठीक है। एक अच्छी प्रैक्टिस के बाद दोस्तों आपके लिए फैक्टर करना चुटकियों का खेल होगा। तो थ्री मल्टीप्लाई पच्चीस तीन पचहत्तर, ओके सही है। तो lcm आ जाएगा इनका क्या, बिल्कुल सिंपल है। देखिए दो यहाँ आया हुआ है तो अधिकतम दो कितनी बार आया, तीन बार आया हुआ है। देखिए तो इसको ले लिया। उसके बाद पाँच यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। अधिकतम पाँच कितनी बार आया हुआ है, देखिए इन सब में से दो बार आया हुआ है, यहाँ भी दो बार है, यहाँ भी दो बार है। तो दो बार आया हुआ है तो जो मैक्सिमम आया हुआ रहता है उसको एक बार लेना होता है, ठीक है। तो पाँच गुना पाँच ले लिया, ठीक है। उसके बाद तीन यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो अधिकतम तीन कितनी बार आया हुआ है, किसी में भी एक ही बार आया हुआ है, ठीक है। यहाँ भी एक बार है, यहाँ भी एक बार है। या ऐसे समझ लो दूसरे शब्द में दो ले लिया, उसके बाद पाँच अधिकतम बार आया है तो उसको लेना है, तो उसके बाद इनको काट दो कि पाँच को ले लिया। उसके बाद तीन, तीन आया, तीन को ले लिया, तो जहाँ जहाँ तीन है उसको काट दो, ठीक है। कैसे भी समझो, आपको समझना है और मैं समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। कितना आ गया दोस्तों आपका, ये सात सौ आ गया, ठीक है। गुणा करने की ट्रिक देख लो, दो गुणा पाँच दस हो गया, दो गुणा पाँच दस, दस गुणा दस सौ हो गया, सौ गुणा तीन, तीन सौ गुणा दो सात सौ। ऐसे गुणा करना भी आप फास्ट सीखो थोड़ा। अब ये किसकी बात कर रहा है सर, फोर डिजिट number की बात कर रहा है, वो भी ग्रेटेस्ट। तो आपको पता होना चाहिए कि ग्रेटेस्ट फोर डिजिट number कौन सा रहता है। दोस्तों ये आपका ग्रेटेस्ट फोर डिजिट number रहता है, यानी सबसे बड़े से बड़ा यही number है जो क्या है, फोर डिजिट है।
ठीक है, इस पर हम अपना lcm का divide कर देंगे सर। आगे चाहिए एट डिजिट दे दें, कुछ भी दे दें, हमें पहले तो lcm निकालना है, उसके बाद जो ये बात कर रहा है, जिस number की बात कर रहा है उससे, चाहे लीस्ट number है, ग्रेटेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, उसको अपना lcm से divide करना है। ठीक है, कितनी बार divide हो रहा है सर आपका? एक बार divide हो रहा है, नौ नौ तीन, अब कितनी बार divide हो रहा है? छः बार हो रहा है, ज़ीरो ज़ीरो छत्तीस। ठीक है, फिर माइनस कर दो, नौ नौ और तीन, तीन सौ निन्यानवे आ गया। जो हमारा यहाँ पर जो सेंसफुल आया है दोस्तों, इसके साथ क्या करना है, इसको हम इसमें से घटा देंगे जो आपका फोर डिजिट number है। तो चलिए यहाँ पे लिख के मैं घटा देता हूँ, नौ नौ तीन, कितना, ज़ीरो ज़ीरो छः नौ। ठीक है, ओके, नौ माइनस नौ ज़ीरो, नौ माइनस नौ ज़ीरो, और ये कितना आ गया आपका, सिक्स आ गया। क्लियर है। अब देखिए ये क्या फोर डिजिट number है, one two three four, yes four digit number है। तो यहाँ पर आपका ये answer हो जाता है। सपोज करो आपको ए ऑप्शन दे रखा होता है nine six double zero, B option भी कुछ ऐसा दे रखा होता, सी ऑप्शन और डी ऑप्शन में भी कुछ मिलता, तो आपका answer ये रहता। ठीक है, अब देखिए लैंग्वेज में ये तो रफ वर्क है, ये क्या है, रफ वर्क है। तो अब इसको जैसे मुझे शब्दों में लिखना होगा तो मैं कैसे लिखूँगा, इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दूँ, जितनी बार आपका कंप्लीट divide होता है इसको ऐसे आप लिखेंगे six hundred one dash dash करके सिक्स हंड्रेड वन सिक्स। ठीक है, ओके, तो उसके बाद आगे ऐसा लिख देंगे six hundred one six equal to कितना आएगा, यही आएगा, is greatest four digit number which is divisible by one five, और जो आपका question लिखा हुआ है। ठीक है, ओके।